जय हिंद। आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि कक्षा 10 2023 में इंग्लिश का पेपर कैसा आने वाला है, कि कैसा पैटर्न रहेगा। ये देख लीजिए, हमारे पास ये इंग्लिश का पेपर है, इसको हल करके भी बताऊंगा और इसमें बताऊंगा कि आपको क्या-क्या तैयार करना है कि जिससे आप लोगों की बहुत ही अच्छे मार्क आएंगे। बताऊंगा कि इंग्लिश में आपको क्या-क्या तैयार करना है कि जिससे आप लोगों के इसमें 95% नंबर आए। और इसी वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि इतना जो पढ़ लिए तो आपके 70 नंबर पक्का हो जाएंगे। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखना और वीडियो के लास्ट में आप लोगों को बहुत बड़ा सरप्राइज मिलने वाला है, तो आप लोग वीडियो को ज़रूर पूरा देखना। इसी पैटर्न पर आएगा तो आप लोग अच्छे से वीडियो को देखना। मैं आप लोगों को जो जो बताऊंगा वो आप लोग जो अच्छी तरीके से तैयार करके गए तो आप लोगों के बहुत ही अच्छे मार्क आएंगे। और यही पेपर आपके बोर्ड एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, इसी पैटर्न पर भी आएगा, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखना। यहाँ पर देखिए क्लास 10th लिखा हुआ है, उसके बाद में यहाँ पर 3 घंटा 15 मिनट टाइम होता है। उसके बाद में यहाँ पर लिखा हुआ है नोट, ये आप लोग अच्छी तरीके से पढ़ लेना। इसमें क्या लिखा है, this question paper is divided into two section, section A, उसके बाद में जो यहाँ पर कंटेंट्स, उसके बाद में मल्टीपल चॉइस, उसके बाद में जो यहाँ पर सेक्शन ए होगा इसमें 20 नंबर के बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाएंगे और ये आपको ओ एम आर सीट में भरना होगा। किसमें, ओ एम आर सीट में भरना होगा। मैंने आप लोगों को बता दिया कि ओ एम आर सीट कैसे भरी जाती है, तो आप लोग विजिट करके देख सकते हैं हमारे चैनल पर। और हमने बता दिया कि, कि बोर्ड एग्जाम में इंग्लिश की कॉपी कैसे लिखी जाती है। उसके बाद में लिखा है जो सेक्शन बी होगा इसमें क्या है, डिस्क्रिप्टिव आंसर आपको लिखना होगा, ये आपको कॉपी में लिखना होगा और यहाँ से सेक्शन ए से शुरू होगा। उसके बाद में क्या लिखा है इसको हल करके भी बताऊंगा, सारे क्वेश्चन हल करके बताऊंगा, ये भी बताऊंगा कि आपको क्या-क्या तैयार करना है। तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक जरूरी बने रहना। जो आप लोग इंग्लिश में अच्छा नंबर लाना चाहते हैं तो आप लोग वीडियो को पूरा देखना। इसमें क्या है, क्या लिखा है, read the following passage and answer the choose the correct option. इसमें क्या है, एक पैराग्राफ पूछा जाएगा और इसमें 3 क्वेश्चन दिए रहेंगे, 1 2 उसके बाद में 3। ये इसी पैराग्राफ को पढ़ करके आपको आंसर देना है इन्हीं तीनों के। इसी प्रकार से पूछा जाएगा आपके बोर्ड एग्जाम में। और ये अनसीन पैसेज होगा, कहीं पर से भी उठा लिया जाएगा और ये पूछा जाएगा, लेकिन जब इसको अच्छे तरीके से पढ़ोगे तो इसी में से इनके आंसर मिल जाएंगे। तो यहाँ पर क्या लिखा है, the Himalayas are beautiful mountain to, उसके बाद में द नॉर्थ ऑफ इंडिया, उसके बाद में some of the world's highest, उसके बाद में peaks are in the Himalayas, उसके बाद में the highest peaks is the, उसके बाद में Mount Everest, the tops of mountains are covered with snow, उसके बाद में द आउट द ईयर, उसके बाद में therefore we call them the Himalayas are the above of snow. इसमें उसके बाद में अब क्या बता रहा है यहाँ पर प्रश्न क्या है, अच्छे से आप लोग देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा है, हिमालयज आर, उसके बाद में situated in the of, इसमें बताना है कि ये कौन सा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑफ इंडिया, नॉर्थ है कि साउथ है कि ईस्ट है कि वेस्ट, तो इसमें क्या बता रहा था नॉर्थ, तो इसका राइट आंसर ए वाला हो जाएगा। उसके बाद में अगला यहाँ पर the highest peaks of Himalayas, Mount Everest की, यहाँ पर केटू की, यहाँ पर कैमेट या नंदा देवी, तो इसका हिमालयज बता रहा है माउंट एवरेस्ट, तो ये इसका ए वाला राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला यहाँ पर the Himalayas are also known as of snow, इसमें बताना है होम है कि चेन है कि एबोर्ड है कि क्लाउड है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर क्लाउड। समझ में आया, ये तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये अनसीन पैसेज होगा, इसी को पढ़ करके आपको आंसर देना होगा। उसके बाद में यहाँ पर अगला है क्या है इसमें, choose the correct option to answer the following. इसमें एक दो, उसके बाद में तीन चार, इसमें कितने यहाँ पर क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे यहाँ पर एक और उसके बाद में दो और तीन, उसके बाद में चार और पाँच, ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें क्या बता रहा है यहाँ पर आपको इसमें चूज करना है कौन सा इसका राइट आंसर है। तो क्या बता रहा है this book, उसके बाद में is then the other one, fill in the correct degree of comparison. इसमें बताना है कि सही कौन सा होगा। This book is better than the other one, तो इसका राइट आंसर बी वाला हो जाएगा। उसी प्रकार my mother, my mother along with other others, उसके बाद में वेरिएड, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखो वेयर या फिर यहाँ पर आर या वाज तो होगा नहीं क्योंकि यहाँ पर वेरिएड लगा है, तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर which part of speech the underline part belong to he reads a paper every day. इसमें आपको बताना है ये जो यहाँ पर अंडरलाइन खींची हुई है इसी प्रकार से आपके बोर्ड एग्जाम में भी प्रश्न आएंगे। तो क्या बताना है इसमें जो यहाँ पर लाइन खींची हुई है इसी का राइट आंसर बताना है कि कौन है इसमें, प्रोनाउन है कि वर्ब है कि नाउन है कि एडवर्ब, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर वर्ड एडवर्ब। उसके बाद में अगला है ही वाज इनवाइटेड डिनर, इसमें टू होगा कि यहाँ पर भरना होगा कि विथ की फॉर यहाँ पर ऑफ, तो क्या पूछ रहा है यहाँ पर ही वाज इनवाइटेड, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा फॉर डिनर, मतलब उसने यहाँ हमें क्या किया, यहाँ पर हमें खाना, ए, खाने के लिए पुकारा या बुलाया था, इस प्रकार से। उसके बाद में अगला यहाँ पर the noun form of success is, आपको बताना है कि इसमें नाउन कौन सा होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सक्सेसफुली नहीं होगा, ना ही सक्सीडिंग होगा, ना ही सक्सेसफुली होगा, इसका राइट आंसर सक्सेस हो जाएगा। उसके बाद में ये क्वेश्चन आपको करेक्ट करने हैं इसी में से पढ़ करके, समझ में आया आठ क्वेश्चन तक। उसके बाद में read the passage given below in answer the question that follow, इसमें एक देखो पैराग्राफ पूछा जाएगा और ये आपके यहाँ पर लेसन से आ जाएगा, जो यहाँ पर होगा प्रोज से, कोई भी लेसन से हो सकते हैं यहाँ पर होंगे। तो क्या लिखा, but in the hearts of who lived in that solitary, उसके बाद में हाउस इन द, उसके बाद में आगे क्या लिखा है यहाँ पर मिडिल ऑफ द वैली, उसके बाद में वेयर वाज द, और आगे लिखा होप, उसके बाद में यहाँ पर क्रॉप और from, from God don't the Do not, उसके बाद में बी सो अपसेट इवन, इसको पढ़ोगे उसके बाद में आपको इन दोनों के आंसर देना है। इसमें क्या बता रहा है कि what was the their only hope, इसमें आपको बताना है कि जो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, नथिंग की किंग या गॉड की नॉन ऑफ these. तो इसका राइट आंसर यहाँ पर गॉड लिखा है तो इसका राइट आंसर गॉड हो जाएगा। उसके बाद में who said do not be upset, इसमें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा लेंचो, यहाँ पर डी, यहाँ पर सी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में इसी प्रकार से ये पूछा जाएगा, इसमें देखो फिर इसमें ये यहाँ पर होंगे जो एक, ग्यारह और बारह, तेरह, ये तीन क्वेश्चन फिर से यहाँ पर प्रोज के पूछे जाएंगे। क्या है यहाँ पर पूछ रहा है, what does Nelson Mandela feel a hunger of, freedom की, वेल्थ की, फ्रेम, यहाँ पर फेम की, पावर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो यहाँ पर नेल्सन मंडेला थे यह स्वतंत्रता के लिए क्या थे, यहाँ पर ये इसका भूखे थे। इस प्रकार से इसका ए वाला राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला है यहाँ पर find out the name of Anne elder sister, आपको बताना है कि इसमें जो यहाँ पर एन्ने की बड़ी बहन कौन थी, तो इसका नाम कौन था, यहाँ पर एडिथ था कि किटली था कि सन्ने था कि यहाँ पर मार्गोट था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर मार्गोट ए वाला। इसी प्रकार से सारे क्वेश्चन मिलेंगे। उसके बाद में यहाँ पर अगला है the bakers use the wear, मतलब उसने क्या पहना यहाँ पर, यहाँ पर कभी पहना कि बोल कि यहाँ पर पडेर पहना कि ऑल ऑफ मतलब सभी चीज़ें, तो इसका राइट आंसर सी वाला हो जाएगा। उसी प्रकार इसमें भी ये अब आ जाएगा यहाँ पर चौदह और पंद्रह, ये दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये आपके पोएट्री से होंगे, ये आपके कहाँ से होंगे, ये पोएट्री से आपके पूछे जाएंगे। दोनों क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, ये देखो पहले लेसन से है डस्ट ऑफ स्नो से, क्या पूछ रहा है, where was the crow still, इसमें आपको बताना है जो यहाँ पर सिटिंग है ये जो कौवा था वो कहाँ बैठा हुआ था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वन ए हेमलाक ट्री, मतलब धतूरे के पेड़ पर बैठा हुआ था। उसके बाद में what is dust of snow, इसमें आपको बताना है कि जो यहाँ पर ट्री लीव्स था कि ऑल ऑफ these था कि डर्ट थी कि यहाँ पर स्नो पार्टिकल्स थे। तो यहाँ पर दो, जो यहाँ पर डस्ट ऑफ स्नो थी ये क्या थी, यहाँ पर ये स्नो पार्टिकल थे, मतलब बर्फ़ के कण थे। समझ में आया। उसके बाद में यहाँ पर अब ये जो यहाँ पर सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस ये क्वेश्चन आपके यहाँ पर उससे सप्लीमेंट्री से आएंगे ये चार क्वेश्चन, तो आपको इनो इनको पढ़ करके आपको आंसर देना। इसी प्रकार से आपके बीस नंबर के बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाएंगे। अभी आप लोगों को बताऊंगा इसको कैसे, कैसे आपको तैयारी करना। समझ में आया, मैंने आप लोगों को बताया जो जो आपको इसी प्रकार से ये बीस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद में अब यहाँ पर इक्कीसवां प्रश्न, इसको अच्छे से देखना, ये आपको बोर्ड एग्जाम में कॉपी में लिखना है। और यहाँ पर पूछा जाएगा एक अनसीन पैसेज होगा, ये पढ़ करके आपको, ये आपके देखो बुक से नहीं होगा, ये कहीं से, से भी ये पूछ लिया जा सकता है। तो आप लोग यहाँ पर जो क्वेश्चन होगा इसमें अनसीन पैसेज होगा और इसी को पढ़ करके ये चार के आपको आंसर देना है। यहाँ पर ये दो दो नंबर के पूछे जाएंगे, सात नंबर के ये क्वेश्चन होंगे। इसको पहले आप लोग अच्छी तरीके से पढ़ना, उसके बाद में आंसर देना। मैंने आप लोगों को बता दिया है कि जो यहाँ पर अनसीन पैसेज होता है इसको कैसे हल करना है, तो आप लोग विजिट करके हमारे चैनल पर देख सकते हैं। सात नंबर का ये अनसीन क्वेश्चन पूछा जाएगा। उसके बाद में बाईसवां क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें देखो दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप लोग इसमें क्वालिटी दो अच्छी नहीं दिख रही तो आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिए यहाँ पर, क्योंकि ये प्रिंटिंग में मिस्टेक हो गई तो अच्छा नहीं दिख रहा होगा, तो आप लोग क्वालिटी बढ़ाकर देख सकते हैं। इसमें क्या बाईसवां क्वेश्चन पूछा जाएगा, दो पूछे जाएंगे, इनमें से आपको एक ही करना है। दो रोमन अंकों में होंगे, इनमें से आपको एक ही करना है और ये चार नंबर का पूछा जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पर तेईसवें में भी पूछे जाएंगे और ये अस्सी से सौ शब्द सीमा लिखना होगा। और ये आपके बोर्ड एग्जाम में ये भी दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इनमें से आपको एक ही करना है और ये भी चार नंबर का पूछा जाएगा। उसके बाद में अगला है यहाँ पर चौबीसवां क्वेश्चन, इसमें भी आपके क्या है, इसमें ये ग्रामर का आ जाएगा और ये दो क्वेश्चन दो नंबर का यहाँ पर डायरेक्ट इनडायरेक्ट पूछा जाएगा। जो जो चौबीसवां प्रश्न होगा ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट होगा, ये दो नंबर का पूछा जाएगा। उसके बाद में एक्टिव पैसिव होगा, ये भी दो नंबर का पूछा जाएगा। उसके बाद में पंक्चुएशन पूछा जाता है, ये भी दो नंबर का पूछा जाएगा। उसके बाद में चौथा होगा, ये आपके बोर्ड एग्जाम में चार नंबर का पूछा जाएगा, ट्रांसलेट इनटू द इंग्लिश, ये आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है, ये आपका चार नंबर का बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा। उसके बाद में समझ में आ गया, इसी प्रकार से आपके इसी पैटर्न पर आपके बोर्ड एग्जाम में भी पेपर आएगा। उसके बाद में यहाँ पर अगला है पच्चीसवां क्वेश्चन, ये तीस से चालीस वर्ड में आपको लिखना है। फिर से ये दो क्वेश्चन होंगे और ये आपको करना होगा, ये दो क्वेश्चन एक और दो करने होंगे अथवा करके दो दो आएंगे, लेकिन इनमें से आपको एक ही करना है, पहले का भी एक करना है दूसरे का भी एक करना है। और ये तीन नंबर के दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, छः नंबर के होंगे ये आपके बोर्ड एग्जाम में, उससे प्रोज से पूछे जाएंगे। तो आप लोग लॉन्ग क्वेश्चन अच्छी तरीके से तैयार कर लीजिए, आपके बोर्ड एग्जाम में ज़्यादा लॉन्ग क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद में छब्बीसवां क्वेश्चन होगा, ये आपके बोर्ड एग्जाम में ये भी दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इनमें से आपको एक ही करना है, ये भी आपका चार नंबर का पूछा जाएगा। उसके बाद में सत्ताईसवां क्वेश्चन होगा, ये आपके बोर्ड एग्जाम में क्या लिखा है, राइट फोर लाइन फ्रॉम, उसके बाद में of the poem the tiger of in the zoo, उसके बाद में do not copy in line, आपको इसमें पोएम लिखना है या फिर इसमें आपको इसमें चाहे इसका आंसर दो या फिर इसका पोएम का दो, ये आपको इसमें लिखना है। फोर लाइन की आपको कविता लिखना है, ये तीन नंबर की पूछी जाएगी। उसके बाद में अब इसी में कविता आपको लिखना भी होगा, पोएम भी लिखना होगा। और ये यहाँ पर अट्ठाईसवां जो क्वेश्चन होगा, ये write the central idea of any one of the following question, तीन आपके यहाँ पर सेंट्रल आइडिया दी होंगी, इनमें से आपको एक ही सेंट्रल आइडिया भी लिखना, पोएम भी लिखना, अलग अलग हो गए, ये छः नंबर की अब पूछी जाएंगी। मैंने आप लोगों को बता दिया कि सेंट्रल आइडिया बोर्ड एग्जाम में कैसे लिखी जाती है।
और आप लोग विजिट करके हमारे चैनल पर देख सकते हैं। मैंने बता दिया है कि डस्ट ऑफ स्नो की सेंट्रल आइडिया कैसे लिखे हैं, फायर एंड आइस की कैसे लिखे हैं और आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट भी पूछी जाएंगी। उसके बाद में उनतीसवां क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये भी दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये यहाँ पर एक इसमें आपको लिखना होगा उनतीसवें का, इसमें आपको एक ही लिखना होगा और ये भी तीन नंबर का पूछा जाएगा। उसके बाद में तीसवां क्वेश्चन होगा और ये भी आपके यहाँ पर एक क्वेश्चन आपको लिखना होगा, ये भी चार नंबर का पूछा जाएगा। तो इसी प्रकार से आपके बोर्ड एग्जाम में पेपर आएगा। मैंने आप लोगों को जो जो बताया इसी प्रकार से आपके बोर्ड एग्जाम में पेपर आएगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना और जो आप लोगों को फ्री इसका पीडीएफ नोट चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम पर सर्च कर सकते हैं रमाकांत राजवंशी, आप लोग सर्च कर सकते हैं R A M A K A, उसके बाद में एन टी, उसके बाद में आर ए जे, उसके बाद में डब्ल्यू ए, उसके बाद में एन एस एच आई, ये आप लोग सर्च भी कर सकते हैं टेलीग्राम, वहाँ ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ आप लोगों को मैं आप लोगों को पीडीएफ नोट बना जो जो मैं आप लोगों को पढ़ाऊँगा वो सभी आप लोगों को वहाँ पर पीडीएफ मिल जाएंगे। तो आप लोग अच्छे से पढ़ाई करना, बहुत ही अच्छे मार्क आएंगे। मैंने आप लोगों को जो जो बताया यही तैयार किए जाना, बहुत ही अच्छे मार्क आएंगे। और इसी तरह से आपके बोर्ड एग्जाम में भी पेपर आएगा, इसी पैटर्न पर आएगा। तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना और जो चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर ही सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, इससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। जय हिंद, मिलते अगले वीडियो।